जी एक अचानक भगवान के सुम्रन में तो हम लोग थे ही व्यस्त लेकिन एक से एक धुने बनते हुए गाने होते हुए अचानक कैलासा में एक दिन हम अपनी रेकरडिंग कर रहे थे तो अनुमलिक का फोन आया कि कैलास जी हमको एक और गाना आपके साथ करना है अर्जेंट है लेकिन और इंपोर्टेंट है तो अगर भगवान राम का है तो वो तो इंपोर्टेंट तो वैसे ही होगा जैसे उन्होंने भगवान राम का नाम लिया तो फिर हमने बोल दिया कि हाँ ठीक है और उसके बाद दीरे दीरे फिर राम का धाम ये गाने का नाम है और इसकी ज चिंतित मेरे हिर्दय के रोम रोम में राम राम और राम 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 तो यह जो राम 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 की रटन है यही इसकी हुक लाइन है और इसी इसके पीछे फिर पूरा इतिहास चल रहा है कि कैसे भगवान राम को आ बताया गया है तो लेखन जिसने भी किया है उसने इसका व्रतांत लिखा है कि आज भगवान के मंदिर की प्रांट प्रतिष्ठा होने वाली है पूरे विश्व में उत्सव मन रहा है पूरा जग राममय हो रहा है दीपों से जैसे दिवाली मन रही है मेरे भारत में ये हो रह लेकिन इसके पीछे की कहानी क्या रही, इसके पीछे का दुख कितना था, इसके पीछे की पीड़ा कितनी थी, इसके पीछे का संगर्श कितना था, इस वाले पर्टिकुलर गाने में ये बताया गया है, इसकी गाने का नाम है राम का धाम, गाना विमोचित हो चुका है, और ह हमारे कैलासा रेकोर्ड्स पर ही है और कैलासा जो हमारा यूट्यूब चैनल है कैलाश खेर उस पर वीडियो भी आया है वीडियो पे लगबग एक मिलियन के करीब व्यू होने चाहते हैं या तो या हो चुके हैं वो हमारी टीम को पता है लेकिन आप सब देख लीजिए और अ तुनाय बिना क्यों कि ये राम का सुमिरन है तो पहले निमंत्रनों में पर्मात्मा ने हमको चैनित किया था और जैसे ही डेढ़ महिने पहले ही हमको आमंत्रन आय गया था तो चारों और जैसे प्रसन्यता का, मंगल का, शुब का एक प्रवाः बहने लगा और चारों और से बधाईवी आने लगी चारों और से अभिनंदन आ रहा था और उस वक्त से ही बहुत आप जैसे प्यारे लोग सब पूछ रहे हैं आपको हमंतरन मिला है कैसा लग रहा है आप अयोध्या जा रह हैं क्या आपकी अनुभूतियां हैं क्या आपका भी एहसास है क्या आपके भीतर चल रहा है तो हम ये बताना चाहते हैं पुना पुना कोटी कोटी नमन करता हूं इस पावन भूमी को जिसका नाम है भारत कोटी कोटी नमन करता हूं अभिनंदन करता हूं इस पूरी जनाध विक्यको जिसका नाम है भारत वासी जो हमारे हिर्दय के वासी भी हैं हमारा अंश है हम तो हिर्दय का अंश बोलते हैं फैंस नहीं बोलते मेरे हिर्दय का अंश हैं आप ए मेरे प्यारे लोगों माना कि परिवार में भी थोड़े उदास होने वाले लोग भी हैं थोड़े न अगर आपको दुनिया के सबसे बड़े उत्सव में अमंत्रित करने का सोभाग्य प्राप्त हो जाए अमंत्रित होने का तो आपकी कैसी अनुभूती होगी वस आज एक बहुत अच्छे चैनल वाले हमसे पूछ रहे थे कि क्या तैयारी है आपकी तो हमने सीधा बुला हमने त तो कुर्ता औरता सब धोलिया अपना पहले तो ऐसे ही कहते थे लोग अब धोते लोग कम हैं अब तो नए बनवाते हैं सब हर चीज में तो यही बात है लेकिन परमात्मा के एक दो नाम के सुमिरन वाले हमने कुछ वस्त्र बनवाए हैं और यहां पर जैश्री राम लिखा हुआ है वो पहन कर हाँ दोड़ेंगे वहां और एक तो हमने इस बार धोती भी पिता जी की आद में निकाली है धोती भी पहनेंगे प्रान प्रतिष्ठा के समय कुर्ता और धोती और उसके बाद अंग वस्त्र में पहन कर बैठेंगे तो बहुत प्यारा मा और पिताजी की पूरी याद हमारे हुर्दय में रहेगी उस मॉमेंट में और मा पिताजी परमात्मा के यहां से देख कर हमको मुस्का रहे होंगे बहुत प्रसन हो रहे होंगे और आशिरवात दे रहे होंगे गुरू लोग, मात्मा लोग देवता लोग, सब देव लोग से मृत्यो लोग से प्रत्वी लोग से जड़ पाताल और तीनों लोगों से नब से, गगन से पाताल से, धल से सब जगा से आशिरवाज बर बरस रहा होगा बस, और हम मंद मंद मुसका रहे होंगे, मेरे दाता हमें निहार रहे होंगे, हम उनके चरणों पर द्रिष्टी रख रहे होंगे, ऐसा वाला द्रश्य हो जाएगा अरी मैं तो राम ही राम भजूरी मिरे राम, राम ही पार लगावेंगे, ऐसा हो जाएगा जैसे, ए उतर रही ए उतर रही मेरे राम की सवारी हो स्वागत करता स्वयं मेरे भोले भंडारी हो मेरे ताता ने अपनी हथेली जैसे करकियों भगवान आप यहीं उतार लो अपना फुश्कव खुल्मान आजाओ इधर ही आए उतार लो यह लो रे बन गया रहनुए